दोस्तों इस समय करनाल की बड़ी सब्सी मंडी जहां पर तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं आज हर्ताल है एक दिविसे हर्ताल जो एक तरीके से यहां पर आप देख पा रहे हैं कि कहीं पर कोई भी जो दुकान है वो खुली नहीं हुई है और कल भी आपको इसकी जानकारी दी थी और देख सकते हैं कि ये पूरे हर्याना के अंदर जो है आज इस तरीके से जो एक दिन की हर्ताल जो है वो की गई है यहाँ पर जो सभी आड़ती है और साथी साथ जो सभी दुकानदार है उनकी जो फीस है फीस बढ़ने को लेकर किस तरीके से यहाँ पर आप देख प को कोई सबजी असा जो सामान दिख रहा होगा और यहां पार जो बकाइदा जो सभी आरती हैं सभी लोग हैं उनसे जानकारी लेने का प्रयास करेंगे क्या कुछ कहना चाहते हैं बकाइदा आज आपको तस्वीरों में दिखा दे तो सभी यहां पर जो परधान है वो यहां ब यह सारा पूरा रहना फिर कब बंद करना या अनिश्चित काल के करना है वह हम 15 जनवरी के बाद फैसला लेगे यह इसका समधान है नहीं हर्ताल तो इन्होंने मजबूर किया हमारे को हम नहीं चाहते थे हम गोवर्मेंट के खिलाफ नहीं है गोवर्मेंट से नराज है अब न से भी पुशन मेरे दो पता जी जी सबाता जनाब कि हमारे पास हर्याना गोवर्मेंटने सरकार ने moim 2023 से माम की फिसका दैप्स करकें तो 2020 में करोना काल में हम आपको ये ताजी सर्कार ने एकार कि हम आपको 2 % फिर रिलाबू करेंगे कम सरकों से कम क्रोने काल और में आपको कोई यूगदान चाहिए है रहा हमने उनकी सहमति दे सब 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 मार्केनिंग बोटर से चीफ सब से मिले सब से रिक्वेश्ट करें कि आप अपने वाइदे पर आईए दो साल हमारी पूरी अर्याना संक्राइं यूनिन जाती रही आखिर कार सरकार ने हमारी मांग मान ली और विदान समय में प्रस्ताव पास कर दिया कि यह जो है पिस इन्होंने क्या करा उसके बाद 15 दिन बाद आप और करनून और लागों कर दिया रहें पर कि आप से हम एक पूश्ट फी ले लेंगे एक मुश्ट बश्रते कि आप हमारी यह शर्तों को पालन को जो शर्ते हैं ना वह हमारे पर पूरी नहीं हो सकती किसी किमत पर वह श फीस भी लूँगा और आपको जमा कराऊंगा जिब हमारे पर किसान माली नहीं लाएगा या हमारे को पड़ता नहीं लगएगा मालाने का हम कैसे आपको पहले डवास फीस देते हैं डवास करते हैं और चालीस परसेंट बढ़ा के देतो यह काला कनून है इसके विरोध में फैसल लिए जाएगा आगे शैदो अनिश्चित कालगी हरताल का फैसल पूरे हर्याना में है यह पूरे हर्याना की छोटी से लेकर बड़ी मंडी आप यहां के सोनीपत अंबाला करणाल पानीपत गरोंडा रोतक गवाना भवानी कोई ऐसा स्टेशन नहीं है जिसे आड़त इस बारे में कोई दुबारा बातचीत हो रही है अबी सरकार से इस बारे में 2-3 दिन का वैदा कर। से शेर के सारी पब्ली को प्रिशानी होती है खाने पे ने समाना है दस लाग लोग जुड़े हैं इस कारोबार से दस लाग जो लोगों का कारोबार बंद होता है किसानों का अम्माल खराब होता है तो यह सब बाती जाना सरकार को सोचनी चाहिए कि यह जनीत के विरुद है इस कुनून छोटे से कुनून है अब बड़ी सबसे बड़ी बात क्या है फिरफ 27 क्रोड रुपए सारा साल की फीस है सिर्फ स्थाई क्रोड जबकि सरकार के एक पुर्जाट के एक एक घजार क्रोड रौना उस सबस्क्राइब हो जाते हैं सिर्फ करोड का मतलब यह है कि स्थाई कौड के ओपर पीस को लगाने के लिए हमारे उपर वह सो सो करम चारी छापा मारने आ जाते हैं हमें प्रशान के जाता है सब्च decir काम बेचनी जाती इस वचे से हमने कहा था कि पहले भी नहीं थी अभी कर प्रियांड करो और फ्रीयांड में पब्लिक फैदा रहेगा और सवल्य से काम होगा अब है अब यह इस रिटेलर भी सामिले से टेलर रिडी सब सब्सक्राइब कि आप दुकान बंद रखेंगे तो रिटेलर के पास तो बंद आना इनकी मजबूरी किया हमारा कोई मतलब बंद करें हम तो यहीं चाहते हैं कि यह मारी समस्य सुल जाए और हमारा यह टेक्स टाल अब लगाए इसको टालिया जाए और वाकि मारी फीस माफ कर करनाल की जो सबजी मंडी है बड़ी सबजी मंडी जहां पर आपको बिलकुल भी ना ग्रहक दिखरा होगा और ना ही दिखरा होगा कोई दुकानदार हर जगा पर फिलहाल देख सकते हैं कि सब कुछ जो है आज बिलकुल बंद किया गया है और यह है विरोध एक तरीके का की जो फीस है वो बंद होनी च है वो किस तरीके से बड़ी सबजी मंडी बंद है और पूरा हर्याना भर्म के अंदर आज सबजी जो है वो नहीं मिलेगी तो आप इसे निवेदन करना चाहेंगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें अभी फिलहाल इतना जरूर का गया कि ये एक पैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएगे बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक